हेलो गाईज अब यह मैं थार के अंदर बैटा हूँ गाईज और आज की वीडियो गाईज भहुत ही खास हुने लिए क्यों कि हमारे सामने देखिए चार गोडे खड़े हैं और उसके पीछे एक टैंक खड़ाए गाईज और इस थार गाड़ी की ताक्षत के साथ मैं टैंक क बहुत हैं गाईज और हम भी देखने की कि क्या थार टैंक को पलट सकती है क्या थार कि टैंक कमजोर दिखेगा तो यहीं देखें फिर से एक बार टैंक को मार दिया है लेकिन तैंक तस्वह नहीं हुआ लेकिन थार जो है अभी भी खड़ी है और smashed मजबूति के साथ खड़ी है तो कोई बात निये एक बार फिर से कोशिच करते हैं और देखती है कि हम death का आज बना सकते हैं नहीं बना सकते तो गाइस और एक बार कोशिच कर दिये गाइस और सोच रहा हूं कि मैं गाड़ी को रिवस ले रहे हूं बहुर दूर से बहुर टॉप स्वीड के साथ आके टैंक के उपर मार दू ताकि देखता हूं कि टैंक की टैंक जो है मजबूत है नहीं है यह देखिए और गोड़ा जो है गाईज वह भी उड़के चला चुका है लेकिन गाड़ी को कुछ नहीं हो इसके उपर कुछ जो है है चोई बात नहीं नहीं आभी एक है फिर से इसको देखता हूं कि इसको टैंक को में हिला पाता हूं नहीं यार पाको नहीं हो वाहना है लेकिन थार की मजबूत हैं कि उन पर मार नहीं हुआ भाइदी है लेकिन बहुत दूर जाहूं का पसे गाड़ी को मार दो थार की सारे पलट तो दूंगा अभी एक बार देखते हैं कि पलट नहीं पड़ लचकता गाईस लेकिन कोशिच मेरी जारी है मैं इसको पलट के रखूंगा रहूंगा गाईस तो कोई बात नहीं है फिर से एक बार कोशिच करते हैं रिवर्स गेर में डाल लेता हूँ और इस टक्कर से शाइद इस तक्कर से शाइद ही जो है ना यह टैंक को पलटाने के कोशिक गाइस लेकिन गाइस बहुत बारी बैम होता है लेकिन इतनी वीडियो अच्छी बनाई तो वीडियो का लाइक किजाओ चानिल को सब्सृब कीजाए और धार के कारण गाईज मैंने यह थार गाड़ी थी इसलिए इस टैंक को मैं हिलापा सका हूँ और थोड़ा सा मैंने इसको उफर उटा दिया है गाईज लेकिन अभी यह पलटे का नहीं तो यह फाइनल शोगा पोच चुका है गाईज तो वीडियो का लाइक कीजए चैनल का सब्सक्राइब कीजए